नमस्कार चात्रों, आज हम कर रहे हैं रुबाईयों के MCQ, यह भी क्लास 12 का चैप्टर 10 है, और बुक का, लगबग 45 MCQ है, इसलिए मैंने 3 पार्ट्स या 3 भागों में डिवाइड किया है, 15 MCQ इच, यह पार्ट 1 है, आशा करता हूं, आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं कुछ भी कमेंट करना है, सेजेशन देना है, आप प्लीज मुझे बताइए, मैं उस पर अमल करूँगा, शुरू करते हैं पार्ट 1, प्रस्तोत कवीता में प्रियुक्त शब्द, गेसूं में का क्या आर्थ है, पैरों में, घुटनों में, बालों में या हातों में, प्रस्तोत कवीता में मा बार-बार हवा में क्या उच्छालती है, फल को, गेंद को, कपड़े को या बच्चे को, बच्चों इस कवीता में मा बार-बार हवा में बच्चे को उच्छालती है, मा बच्चे को नहिलाने के बाद क्या करती है, काजल लगाती है, जूते पहनात कंगी करती है या तेल लगाती है तो बच्चों उसका सही जवाब है कंगी करती है प्रस्तुत कवीता में प्रियोक्त शब्द शव का क्या अर्थ है रात्री निशा रात या यह सभी तो बच्चों प्रस्तुत कवीता में शव का यह सभी का अर्थ है रात्री भी निशा भी औ संपोर्न वतावरन, संपोर्न वैक्तित्व या आंगन। तो बैच्छ उसका सही जवाब है संपोर्न वतावरन। फिराख गुहुर गुरखपुरी जी की मृतिय। कब लुए ति सन 1998 इस्वी में सन 1992 इस्वी में, सन Personen 82 इस्वी में या सन 1996 में में। बच्चों इसका सही जवाब है सन 1982 याने 1982 इसवी में रुबाईयां गजल किस कवी की रचना है मजरू गोरकपुरी मजरू सुल्तानपुरी फिराख गोरकपुरी या फिराख सुल्तानपुरी बच्चों इसका सही जवाब है फिराख गोरकपुरी सन 1917 में फिराक जी किस पद पर चुने गए थे डॉक्टर के डिपिटी कलेक्कर के अध्यापक के या वकील के तो बच्चों इसका सही जवाब है वकील के नहीं इसका सही जवाब है डिप्ती कलेक्टर के मैं चेक कर रहा था कि आप लोग गलत सोच रहें कि नहीं तो सन 1917 में फिराग जी का पद डिप्टिक क्लेक्टर के लिए जुने गए थे फिराग गुरकपुरी का जनम किस राज्य में हुआ था? हिमाचल परदेश, मद्यपरदेश, उत्तर परदेश या गुजरात? सही जवाब है उत्तर परदेश हवा में बच्चे की क्या गुज रही है? रोना दोना, कंगन, पायल या हासी? बच्चों का सही जवाब है हवा में बच्चे की हासी गुज रही है फिराख गुरकपुरी किस भाषा के महान शायर थे हिंदी भाषा के उर्दू भाषा के या फार्सी भाषा के तो बच्चों जो इसमें आप्शन है ए आप्शन है उर्दू भाषा और बी आप्शन है फार्सी भाषा और C option है हिंदी भाशा तो जो फिराक गुरखपुरी जी है वो उर्दू भाशा के और फार्सी भाशा के दोनों के ही महान शायर थे तो इसलिए A और B दोनों प्रस्त कविता के अनुसार मा अपने प्यारे बेटे को कहां लिए खड़ी है घर के आंगन में घर के मंदर में घर के द्वार पर या घर की चछत पर तो बच्चों इसका सही जवाब है घर के आंगन में रुबाईया कविता में किस रस का प्रियोग किया गया है शांत रसका वीर रसका करुन रसका या वातसल्य रसका तो बच्चों इस कविता में वातसल्य रसका प्रियोग किया गया है और बच्चों ये पार्ट वन का आखरी MCQ है आशा करता हूं यह आपको हेल्प करेगा औ आपको वीडियो कर पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा रुबाइया कवीता किस कावे संग रह से संग रहत हैं शहीद, बज में जिंदगी, विश्व, शान्ती या गुले नगमा तो बच्चों इसका सही जवाब है गुले नगमा और बच्चों, I wish you all the success and good luck for your exam and life Thank you for watching this video